जमीन पर हमारे जाबाज और आसमान पर हमारे ड्रोन्स सैक्डो ड्रोन्स की परफेक्ट सिंग्रनी आज आत्म निर्भर भारत की इबारत आसमान पर चमकेगी इस ड्रोन्स शो के पीछे है IIT Delhi का एक युवा स्टार्टप Bot Lab Dynamics जिसने छे साल की कड़ी मेहनत के बाद इसे तयार किया है इसके फाउंडर मेंबर से तनमे, अनुच और डॉक्टर सरिता एहलावत Bot Lab की ये टिकनोलोजी, डिजाइन, मैनुफेक्चरिंग, प्रोग्रामिंग, पूर्ण तया स्वदेशी है और तो और, Bot Lab टीम ने इनोवेशन से इसकी लागत को एकतिहाई कर दिया है हमें गर्व है कि अमेरिका, रश्या, चाइना के बाद हमारा देश चौथा ऐसा देश होगा क्योंकि हमारे ये युवा भारत के आकाश में ऐसा इंद्रधनुशी भविश्य देने को ततपर है जहां दुनिया की सबसे एडवांस्ट युवेवीस का वर्चस्व होगा तुम्ही गगन के तारे गिन्ना अगर मगर को छोड़के सारे सपने रखो जेब में रातें तोड मरोड के जन्गन मनसम्मान हमारा वंदे मातरम जान है थाम तिरंगा करो घोषणा हिंदुस्तान जवान है थाम तिरंगा करो घोषणा हिंदुस्तान गतिमान है हिंदुस्तान पिस्टॉल से तेजस विमान तक ड्रोन से मंगल यान तक आत्म निरभरता के नए कीरतिमान गड़ता न्यू इंडिया अथियारों के साथ साथ विचारों की वो आत्म निर्भरता जिसकी आत्मा वसुथैव कुटुम्बकम में नीहित है नए भारत के सुर्योदे की छटा को अदभूत आकरतियों द्वारा क्षितिज पर सजाते हमारे युबाउं की ड्रोन्स अमरित महुत सब में रायसीना की पहाडियों पर नया इतिहास रचते हमारे पूर्ट सुदेशी ड्रोन्स आईए स्वागत करते हैं हमारे नन्हे जगमगाते जादुगरों के करिशमे का कर दो सुदेशी रूर्ट सुदेश्य वे हमारे इन व्युड़ों के वाहते हमारे जायसी dafür साहस शौर्य और पराक्रम का के सर्या रंग कि शांती सौहार्द्र अमन का श्वेत वर्ण उर्वर्ता पवित्रता सम्रिध्य की हरित द्युति ये तीनों जैसे ही एक साथ आते हैं हर भारतिय के मन में एक जलतरंग सी बज़ उठती है फिर चाहे वो भारतवासी दुनिया के किसी भी कोने में क्यों ना बस्ता हो भारत ने तो सदा से सारे संसार को अपना परिवार माना है तब ही तो हजारों वर्षों पहले हमारे रिशियों ने कहा था वसुधैव कुटुम्बकंभ अगर हम विश्व की विभिन पुरातन संस्कृतियों के इतिहास को देखे तो पाएंगे कुछ खास है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी सदियों रहा है दुश्मन दौए जमा हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा पर एक देश होता क्या है? क्या केवल एक भूखन, जमीन का एक तुकड़ा या उस देश में बसे लोग, उनकी सभ्यता, संस्कृती, संसकार, उनके मूल्य और विश्वास? अगर हम भारत के मूल्य तत्व को खोजें, तो मिलता है सत्य, अहिंसा, प्रेन, सहिश्णुता, सवहार्द्र, साहस और सत्याग रहे तब ही तो यदि कोई एक व्यक्ति हमारे भारत का प्रतिन धित्व करता है, तो वे हैं हमारे राश्ट्रुपिता, हमारे बापू, महात्मा गांधी जिनके बारे में महान विग्याने काइंस्टीन ने कहा था, आने वाली नसले इस बात पर विश्वास ही नहीं करेंगी कि महात्मा गांधी जैसा कोई हाड मास का मानव सचमुझ कभी था राश्ट्रुपिता, महात्मा गांधी ने अहिंसा और सत्याग रहसे आजादी की लड़ाई लड़ी तो देश के कोने कोने में आजादी के अंगिनत दीवानों ने, क्रांतिकारियों ने आजादी का अलख जगाया उनके साहस त्याग और बलिदान से जिस स्वतंत्र राश्ट्र का जन्म हुआ, उस भारत गणराज्य की रक्षा करते हुए हमारी तीनों सशस्त्र सेनाओ के जवानों ने भी कुर्बानिया दी है उन्ही बलिदानों को नमन करने के लिए चिररिणी राश्ट्र ने बनाया है राश्ट्रिय समर्समारक जहां आजादी से अब तक शहीद हुए हर जवान का नाम प्रस्तर पर उकेरा गया है बीच में स्थित हैं अमर चक्र, वीर्ता चक्र, त्याग चक्र वर रक्षक चक्र नाम के चार चक्र जिनके उपर शान से खड़ा है एक विजय स्तंब जिसके अंदर दिनराज जलती रहती है एक अखंड अमर जवान जयोती सीमाओं पर सुरक्षा के साथ ही आज भारत का सामर्थ्य हर क्षेत्र में लगातार बढ़ रहा है और एक नए भारत आत्म निर्भर भारत का उदय हो रहा है आज कोटी कोटी भारतवासी देश को आत्म निर्भर बनाने के लिए सबका प्रयास के मंत्र के साथ अपना योगदान दे रहे है अब वैक्सीन से वायू यान तक, तमतार रोकेटों से युद्ध पोतों तक, खेती से उद्यम तक, शिक्षा से कारुबार तक हमारे वैज्ञानिक विशेशग्य नमाचार करता, अपनी असीम क्षमता के उपयोग से देश में नित नई समाधान दे कर लोगों का जीवन आसान बना रहे है आज हमारा देश एक स्वतंत्र राष्ट होने के 75 साल पूरे कर अपने अम्रित वर्ष में प्रवेश कर चुका है ये आजादी का अम्रित महोत्सव हम सब के लिए एक अनुष्ठान का महोर्त है 75 वर्षों में सारी कठिनाईयों के बावजूद जो दूरियां हमने नापी है जो उचाईयां हमने चुई है आज उनका उल्लास पूर्ण उत्सव भी हमें मनाना है और आगे एक नए इंडिया को बनाने के लिए नई उपलब्धियों, सफलताओं, योजनाओं का संकल्प भी हमें उठाना है इस अनूठे, अनूखे, अनमोल, अनंत सफर में अगर कोई हमारा सहारा है, हमारा धुरुवतारा है हमारा कुतुबनुमा, हमारा प्रकाश स्तंभ, हमारा आलोकित आकाश दीप है तो वो है हमारा तिरंगा, जिसके तीन रंग सदा हमें प्रोक्साहित करते अनेकता में एकता का सबक सिखाते, और देश प्रेम में सदा तत पर, सदा आगे रहने का मार्ग दिखाते है आज, आईए हम सब मिलकर फिर से अपने राश्ट्र ध्वज को प्रणाम करें और शपत लें अपने देश के लिए कुछ कर गुजरने की बंदन करें हम सब अपनी भारत मा का और एक समवेत स्वर में कहें बंदे मातरम बंदे मातरम बंदे मातरम बंदे मातरम बंदे मातरम छॉठाओ लेचा आदे मातरम धल भॉष प्रॉब लेचार झाल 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 कर दोया है जाँ झाल